जैनरो पैलेसिसा इंगलेंड की मशूर कॉफी कमपनी कोस्टा कॉफी के लिए काम करते हैं और जैनरो पैलेसिसा एक कॉफी टेस्टर है यानि कि ये किसी भी कॉफी को टेस्ट करके बता सकते हैं कि उसका टेस्ट कैसा है लेकिन आप लोगों को जान करके काफी आश्चर्य हो और क्या आप लोग इस बात को जानते हैं कि आखिरकार इस दुनिया में सबसे महंगा जहर यानि कि पौईजन किस जीव का है अगर नहीं जानते तो वीडियो को सुरू से लेके लास तक जरूर देखें अपनी आज किस वीडियो में आप लोग जानेंगे कुछ ऐसे ही इंटर 2014 में 28 लाक रुपे मूवी की टिकेट्स पर खर्च करके अपने आसपास के शहर के सभी फेमेस सिनेमा घरों की टिकेट्स खरीद ली और वो इस बात को दिखाना चाहता था कि एक इनसान का वक्त बदलता है तो वो एक टिकेट नहीं बलकि ना जाने कितने ही सिनेमा घरों को खरीद सकता है नमर टू अक्सर आप लोगों ने एक चीज नोटिस कियोगी कि आपका टीबी या फिर रेडियो कोई भी इलेक्ट्रोनिक आइटम जब खराब होता है तो उसके अंदर से गीं गीं ऐसी करके आवाज आती है लेकिन आप लोग जान करके सप्राइज हो जाएं वास्तम में ये काफी सप्राइजिंग और अमेजिंग है अक्सर लोग कुत्तों के रात में बेबजा भोकने से बेहदी परिशान हो जाते हैं लेकिन आपको जान करके आश्चर होगा कि बेसेंजी नसल के कुत्ते अपनी लाइफ में कभी भी भोक नहीं सकते क्योंकि चेतर में जितनी भी बर्फ फैली है उसमें से तीन से लेकर के लगभग 5% तेक की बर्फ सिर्फ पेंगुइन के मूत रियानी के उसके सूसू से बनी है नमर 5 आप में से अधिकतर लोगों को वाटर पार्क तो जरूर पसंद होंगे और गर्मियों के सीजन में आप लोग व इस दुनिया की सभी मिस्टेριस चीजों में से एक मिस्टेριस चीज हुमेन बोडी यानी कि इनसान का शरीर भी है विज्ञान भी इस बात को मानता है कि इनसान के सरीर पर मौझूद में से सिर्फ एक परसंट को ही साइंस जान पाया है वाकि 99 परसंट आज तक अन्नोन है नमबर सेवन पोईजन यानि कि जहर के बारे में आप सब लोग जानते ही है जिसे खाने से इंसान की डैथ यानि की मृत्ति हो जाती है लेकिन आपको जान करके आश्चर्य होगा कि बिच्चु के एक गेलन जहर की कीमत लगबग 300 से लेके 300 करूड के आसपास होती है यानि कि इस दुनिया का सबसे महंगा जहर है नमबर 8 अगर आप लोग माउस पर क्लिक करके अपनी एक्स्ट्रा कैलोरी को बर्न करना चाहते है तो इसके लिए अगर आप एक कैलोरी बर्न करना चाहते है तो आपको कम से कम माउस पर एक करूड बार क्लिक करना पड़ेगा नमबर 9 आप लोगों को सुन करके शाय थोड़ा सा और जरूर लगे लेकिन ये बिल्कुल सच है कि न्यूजिलेंड में वहां के लोगों की आवादी से ज़्यादा पैट एनिमल यानि क्यों उनके द्वारा पालने वाले जानवरों की आवादी है. नमर 10 नासा के बारे में तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं नासा के साइंटिस्ट ऐसा मानते हैं कि अगर आप लोग दोपहर में 20 से लेकर के 30 मिनट तक की नींद लेते हैं तो ऐसा करने से आपका माइंड पहले के मुकाबले काफी एक्टिव हो जाता है और अच्छे से काम करने लगता है